आज पंद्रा अगस्त के मौके पर भारत के आजादी के 73 साल पूरे होते हैं तो आज सोचा कि आज भारत के जो आज प्रधान मंतरी हैं लाल किले के प्राचीर पर जहंडो तोलन करें गे वरतमान में अभी हमारे भारत के प्रधान मंत्री स्रीम नरेंदर मोदी जी है तो मैंने सोचा कि उन्हाब 1947 से लेकर भारत की अजादी से लेकर अब तक कि सभी कि प्रधान मंत्रियों की एक सुची बनाई जाए और आप लोगों को कुछ अदभुत जानकारियों से अभगत कराया जाए तो इसी संदर में मैंने यह वीडियो बनाया है आप लोगों के सामने आप इस वीडियो को जरह ध्यान से देखें और समझिए कि इस से 73 साल की के प्रधान मंत्री पत पर आसेन हुए हैं और उसमें जो सबसे इंपोर्टेंट है वो भारतिय राश्ट्रे कॉंग्रेस का इंडिया नेशनल कॉंग्रेस का और उसने इस 73 साल में उन्होंने 73 73 एर्स में 37 साल इन्होंने पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाई है मतलब यू भारत के प्रधान मंत्री के रूप में काम किया है जिसमें जवार लान नहरू हैं इंडरा गांधी हैं राजीव गांधी हैं तो यह कुल मिला के उन लोगों के नाम हैं जिन्होंने लगतार भारत के प्रधान मंत्री पद पर अपने रोल को निभाया है कुल बिला के भारत में अब तक 14 प्रधान मंत्री बने हैं और एक गुलजारी लानलंदा को भूलना नहीं चाहिए साइद वो काफी अनलकी इंसान थे क्योंकि उनको कारवाहक प्रधान मंत्री के रूप में चुना जाता था जैसे कि अभी आपके फिगर के सामने किलियर है चवार लानलेरू जो आजादी के ठीक बाद भारत के प्रधान मंत्री बने और उनकी डेथ हो गई थी प्रधान मंत्री पद पे आसीन रहते हुए तो उनके बाद इन गुलजारी लानलंदा को कुछ दिनों के लिए 13 दिनों के के लिए परधान मंत्री बनाया गया कारवाहक परधान मंत्री उसके बाद ढ़े चुन करा है वह लाल बहुदर सास्त्री आए और लाल बहादूर सास्त्री भी ज़्यादा दिन तक जिवत नहीं रहे तासकंद गय थे वो और उनकी रहस्में तरीके से मिर्थिव हो गई और उसके बाद पूना जो है कि ये जो हमारे हुल्जारी लानन्दा है उनको पूना कारवाहिक परधान मंत्री बनाया गया लाल बहादुर सास्त्री एक साल साथ महने के लिए रहे और इस दोरान में उन्होंने जो है कि उनका नाम काफी अलग तरीके से लिया जाता है लोग पर सासन में उन्होंने काफी काम किया है और भारत का जो यूपी एसी के बच्चे जो तयारी करके जाते हैं उन्ही के नाम पे उस संस्था का नाम भी रखाया है लाल बहादुर सास्त्री नेशनल एकेडमी अप अडिमिनिस्ट्रेशन तो ये इंपोर्टेंट है लाल ब मेरू की पुत्री थी तो इन्होंने जो है कि उनिसो चियासट में भारत के परधान मंत्री के पत्पर सपतली और ये लगातार चीनों सो चियासट से लेके उनिसो सततर तक भारत की परधान मंत्री बनी रही और इसी दवरान भारत ने जो है आपातकालिन भी देखा है उनिस इंद्रा गांधी का कारेकाल जो 10 साल का वह बहुत ही इंपोर्टेंट रहा है और उसके बाद यह मुरार्जी देशाई है यह इन्हीं की पार्टी में थे कॉंग्रेस के पार्टी सीनियर मुस्ट लीडर थे तो यह जो है कि जनता पार्टी की सरकार आई उसके बाद उसके बा इस बार दूसरे बार आई थी और अब इस बार इनका जो मकसद था कि यह इस बार इनकी बॉडिगार्ट्स ने इनके मृत्यों कर दी जिनकी 31 अक्टूबर 1984 कोई की मौत हुई क्योंकि इसकी भी वज़ाय हो गई थी इन्होंने ऑपरेशन ब्लू स्टार किया था जिसके तह इंद्रा गांधी ने फिर बाद में राजीव गांधी आये हमारे देश के परधान मंत्री बनके इनको से पैथी वोट काफी मिला सबसे कम उमर के परधान मंत्री बनके आये उबर कर सामने आये मातरे 40 साल के उमर में ये परधान मंत्री बन चुके थे और उसके बाद 1885 में भारत में इनको कंप्यूटर उपकी देन इन ही को माला जाता है इन ही की पार्टी में थे ये विश्वनात परताम सिंग जो की डिफेंस मिनिस्टर से इन्होंने इनका परदा फोल के दिया विफोर्स कांड की चप्चा कर दी जिसके वैसे राजीव गांधी कट घरे में गिर गए और बीपी सिंग को जे वावाई हुई बीपी सिंग जो है कि भारत के परदान मंत्री बन कर आए ये जनता दल से थे फिर इसके बाद हम लोग देखते हैं चंदर सेखर को और ये चंदर सेखर जो ऐसे इंसान थे जो कि इनकी छवी बड़ी साब सुतरी थी साथ मह बाद हम लोग देखते हैं चंदर सेखर के बाद इसी समय में एलेक्शन का दौर फिर से स्टार्ट हुआ था और आजीव गांधी को एकाइस माई उनिसो चिहां में में इनकी हत्या कर दी गई और फिर ये जो है नर्शी महारा भारत के परदान मंत्री बने फिर से कॉंग्र एक वोट से इनकी सरकार गिर गई थी और ये करम आया ऐसा बिल्कुल अध्भूत करम आया था जिस समय की पीवी नर्शी महारा के बाद में देश की राजनिती के स्थिति बिल्कुल सही नहीं थी अटल भीहरी बाच पर ही तेरा दिन के लिए फिर एजडी देव गौडा को भारत का प्रदान मंतरी बनाएगा है उनाइटज फ्रैंट से थे ये भी जो है एक साल 324 दिन करीब दो साल गाजब लिए भारत के दसम recap मंतरी रूप में तब तक इन्हों ने एक साल सात महने कारon पूरा किया और पूर जो है कि रोई है भारत के परदान मंतरी बने और इसके बाद हम लोग देखते हैं कि ये अगले 2004 तक भारत के परधान मंत्री बने रहे अटल बिहारी बाजपेई के बाद भारत की सरकार थोड़ी स्थिर हुई और उन्हें यूपी एकी सरकार बनी मन मोहन सिंग आये और 2004 से लेके 2014 तक भारत के परधान मंत्री रहे और अभी बरतमान में भारत के परधान मंत्री श्री नरेंदर मोधी जी हैं और यह जो है कि इंडिये गवर्मेंट की तरफ से हैं जिसको कहते हैं नेशनल डेमोक्राटिक एलाइंस और यह अभी 2014 से लेके अभी 2020 तक अभी तक अभी परधान मंत्री पद्पेर हासीन है सबसे इंपोर्टन चीज़ जो सीखना है हमें वह यह जानना है कि जो सबसे भारत के परधान मंत्री जो हैं वो मरते भी हैं तो भारत के जो सबसे सीनियर मोष्ट परधान मंत्री जो हमारे जो सबसे च्यादा उमर में मरें हैं वो कौन थे वह मुरारजी देसाई थे जो 99 साल 41 दिन के अबधी में इनकी मुर्तिव हुई उसके बाद जो उनसे कम उमर के हैं या यूँ बलाजा जो सेकंड सीनियर मोस्ट जिनकी हत्ते जिनकी मौत हुई वह अटल ब्यारी बाजबही थे इनकी जो मुर्तिव है 93 साल और 234 दिन तक यह इसके बाद हम लोग आते हैं जो सबसे कम उमर में जिनकी मृतिव हो गई वो हैं राजीव गांधी और राजीव गांधी की कुल उमर थी 46 साल 274 दिन यह 40 साल की उमर में ही भारत के परधान मंत्री थे एक एकलौता परधान मंत्री जो भारत में नहीं विदेश में मरा है व भारत में कुल मिला कि अब तक 14 परधान मंत्री बन चुके हैं और अगर अगर गुलजारी लंडा को जोड दिया जाए तो यह दो बार भारत के कारिवाहत परधान मंत्री बन चुके हैं अब जो है एक कुछ और भी इंपोर्टेंट दिल्चस्प जानकारिया है कि यह कि अभी अपन मंतिरी जो अब तक अब जो रिटार हो चुकी है लेकिन अभी जो कौन को ने तो मनमोहन सिंग अभी भी जीवित है 88 साल के हैं एच्टी देवगोडा जो है अभी भी जीवित है 87 साल के हैं यह 23 साल पहले ही भारत के परधान-मंत्री का पड़ यह त्याग चुके हैं उसके बाद नरेंद मुदी जो अभी भी जीवित है 69 एर्ज के और एक इंपोर्टन बात यह है कि अब तक भारत म तो एक सिर्फ नरेंद मुदी ही ऐसे हैं जो आजादी के बाद पैदा लिये हैं और यह आजादी में के बाद भी पैदा लिये हैं तो जरा इनका दिन भी देखने लाइक है यह 17 सितंबर को पैदा लिये हैं 17 सितंबर 1950 को पैदा लिये हैं मतलब विस्व कर्मा पूजा के द इसको उलट दो तो 37 साल की जो है सिर्फ कॉंग्रेस ने इंडियान नेशनल कॉंग्रेस नहीं 37 साल तक यह कहा जाए कि जो नाहरू गांधी फैमिली जो है उन्होंने 37 साल तिन सो तिन दिन तक सिर्फ अकेल आज इसमें जवार लान लेरू इंदरा गांधी और वाजिव भारत के परधान मंत्री के रूप में अब इस स्क्रीन को देखिए यहां पर जो तस्वीर के पीछे चिपे हुए है मैं एक मिनट के लिए यह जवार लाल लेहरू है और जवार लाल लेहरू के बाद जो भारत के परधान मंत्री बने कारवाहिक परधान मंत्री वो हैं गुलजारी लान लंदा जो करीब 10-15 दिन जो लिए जिडिट दिया ही नहीं गया कभी उसके वाजवा यह लाल बहादूर सास्तरी बने के आए भारत के परधान मंत्री यह तो मर गए तास्कंद में इसके बाद फिर से यह आपके गुल्यारी लान लंदा को क्योंकि यह कारवाहिक परधान मंत्री के रूप में और त बांदी बनके आई उनिसो चीहासर से निसो सततर तक रही उसके बाद जो है यह वेक्ति हैं हमारे मुरारजी देशाई और मुरारजी देशाई के बाद यह चौधरी चरण सिंग यह डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे उस समय अब इसके बाद हम लोग देखते हैं सरकार बिलकुल अस्तिर थी जनता पार्टी कि यह पार्टी में यह थे मुरारजी देशाई और चौधी चरण सिंग उसके बाद इंद्रा गांधी फिर से आई उनिसो चौरासी एक्तिस सक्टूबर को इनकी हत्या कर दी गई इनहीं के बोडिगार्ड्स के द्वारा क्योंकि ऑपरेशन ब्लू स्टार और यह मैंने कहा आपको एंटी स्रीक राइट्स बोला जाए यह सब कुछ इनहीं के कारेकाल के दौरान हुए थे राजीव गांधी को सेंपेथी वोट मिला यह राजीव गांधी सेंपेथी वोट के वज़े से इनको भारी बहुमत से विजय हासिल हुए 14-40 साल की उमर में भारत के प्रधान मंत्री बने इसके बाद यह व्यक्ति जो है उसके बगल में जो देख रहे हो आप यह है बीपि जुआ है चंद सेखर की बिलकुल साफ निति थी ज्यादा कुछ तो कर पाए नहीं क्योंकि साथ मेने के लिए ते इसके बाद यह कॉंग्रेश की सरकार फिर से निकल के आती हैं और यह प्यवी नर्चिमारा भारत के प्रधान मंत्री बनते हैं पिंशिमारा 1997 तक भारत के प है इन्हीं के कारेकाल के दोरान में बिहार के नितिस कुमार जो है उसे वैरेल बंतरी बने उसके बाद अटल एच डी देव गोड़ा को हम लोग देख लेते हैं एक साल से भी कम समय के लिए भारत के प्रधान मंतरी रहे आएक गुजराल मत्राव एक आ रहा है एक जा रहा इस बिहारी बाजबई और अटल बिहारी बाजबई भारत के प्रधान मंतरी बन कर आए एक लंबे समय के लिए रहे दूहजार चार में उन्हें ने निस सो अठान में में पोकरान टेस्ट भी करवाया और उसके बाद कॉंग्रेस की सरकार आई और ये अटल बिहारी इलेक्शन्स भी जीत गए थे मोधी लेहर का सब कुछ है अभी तो अभी जो पंदरा अगस्त आने वाला है कल तो पंदरा अगस्त दो हजार इसवी दो हजार बीस में ये भारत के प्रधान मंत्री जो होंगे वो जहन्डा फाराएंगे जलाल के लिए पर कुछ भासन भी दें था अनफॉर्चनेटली उन महंत को जो मंदिर के पुजारी थे उनको कोरोना हो रखा था और ये वेक्ति भी जो है कि बहुत संभावना बताई जा रही है कि इनको भी भारत के प्रधान मंत्री को कहीं कोरोना नहीं हो गया हो तो इसके वजह से जो है इन्होंने अपने आप को आइसोलेट कर लिया है तो आइसोलेट कर दी है तब यही समस्या रहे है कि कल यह क्या यह जंडा फ़राने जाएंगे यह भी एक बहुत बड़ी बात है धन्यवाद